माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर ने लेगेसी वेरिफाइड एकाउंट से ब्लू टिक हटा दिये हैं स्यासत से लेकर क्रिकेट, जगत और बॉलिवूट की बड़ी हस्तियों के ट्विटर एकाउंट से ब्लू टिक हट चुका है इनमें कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी, यूपी के सियम योगी आदितनाथ, दिल्ली के सियम अर्विंद केजरिवाल, क्रिकेटर विराट कोहली, अविनेता शारुक खान समेत कई विशिष्ट अस्तियों के ब्लू टिक मार्क हट गए हैं बीजेपी के ट्विटर एकाउंट से भी ब्लू टिक गायब हो गया है। आए जानते हैं कि किनकिन लोगों के ब्लू टिक हटाए गए हैं। बच्चन, शारुक खान, अक्षाय कुमार समेत कई बॉलिवुड की हष्टियों ने ब्लू टिक गवा दिया है। क्रिकेट जगत की बात करें तो भातियर टीम के पूर्व कपतान MS धोनी, क्रिकेटर ब्राट कोली समेत कई खिलारियों के ट्विटर एकाउंट से ब्लू टिक गायब हो गए हैं। बदा दें कि ट्विटर के मालिक एलन मस्क ने 12 अप्रेल को ही एलान कर दिया था कि 20 अप्रेल से सभी लेगेसी वेरिफाइड एकाउंट से ब्लू टिक हटा दिये जाएंगे, जिन्होंने पैट सस्क्रिप्शन नहीं लिया है, उन्होंने इस बात पर जोर देकर कहा कि अग ब्लू एकाउंट मिला हुआ था, अब सिर्फ उन्हीं एकाउंट पर ब्लू टिक नजर आएंगे जिन्होंने ट्विटर की मेंबर्शिप ले रखी है, पता दें कि से पहले ट्विटर राजनेताओं और बिनेताओं पत्रकारों समेत मशूर हच्तियों के एकाउंट पर ब् पहले से मिले ब्लू टिक को बरकरार रखना चाहता है, तो उसे ट्विटर ब्लू का भारत में ब्लू टिक का सब्सक्रिप्टन 650 रुपए से सुरू है, जबकि मॉवाइल यूजर्स को ब्लू टिक के लिए 900 रुपए प्रत महीना चार्ज देना होगा